नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सुब्रत दत्ता और आज इस वीडियो में आप लोगों को ये बताने वाला हूं कि कैसे मेरा एक पेशेंट का लिंग से संबंधित तीन तीन बड़ी समस्याओं को एक साथ ठीक किया जा चुका है Homeopathic treatment की मदद से, और वो भी सिर्फ आठ महीना Homeopathic treatment की मदद से। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, ये जो पेशेंट है ये हमारे साथ आज से लगभग आठ महीना पहले ऑनलाइन कंसल्टेशन के माध्यम से जुड़े। इनको बेसिकली तीन समस्याएं थी और उन तीनों समस्याओं में से दो समस्याएं तो सर्जिकल कंडीशन थी अकॉर्डिंग To एलोपैथी, जिसे ठीक करने के लिए एलोपैथी के पास कोई भी ऐसा मेडिसिन नहीं है और इसीलिए एक एलोपैथिक डॉक्टर इन कंडीशंस के लिए सीधा सर्जरी ही रिकमेंड करती है। तो दोस्तों, पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि ये जो पेशेंट है ये क्या-क्या प्रॉब्लम्स लेकर हमारे पास आए थे। तो इनका जो पहला प्रॉब्लम था वो ये था कि इनको Peyronie's disease की शिकायत थी। अब ये Peyronie's disease क्या होती है कि लिंग में एक अजीब तरह की टेढ़ापन आ जाता है, एक कर्वेचर की शेप में आ जाता है लिंग। आप गूगल पे अगर लिखोगे Peyronie's disease तो फिर आपको पता चल जाएगा कि ये क्या होता है। और इसी के साथ इनको short frenulum की भी शिकायत थी। अब ये short frenulum के ऊपर मेरा दो दो यूट्यूब वीडियोस अपलोडेड है, आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। इसमें क्या होता है कि ग्लांस के साथ लिंग की एक जो कनेक्शन होती है, आपने देखा ही होगा कि लिंग के ठीक नीचे एक पतला इलास्टिक रबड़ जैसा स्किन कनेक्टेड होती है लिंग की हेड से शाफ्ट तक, और जिसके कारण हमारा लिंग का फोर स्किन आराम से स्मूथली आगे पीछे हो पाता है। तो यही स्किन जो कि हमारा हेड ऑफ the पीनस से शाफ्ट को कनेक्ट करती है, इसी को हम लोग कहते हैं frenulum. अब यही frenulum कुछ कुछ लोगों में जन्म से ही छोटा होता है, शॉर्ट होता है, और इसी को हम लोग कहते हैं short frenulum. अब ये frenulum अगर किसी में शॉर्ट हो तो फिर उन्हें बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिल सकता है, जैसे कि लिंग में तनाव आने पर frenulum वाली पार्ट में पेन हो सकता है और इसके अलावा संभोग करने पर भी पेन हो सकता है। इसके अलावा इनका जो थर्ड प्रॉब्लम था वो था इनका इरेक्टाइल डिसफंक्शन की। हालांकि इरेक्टाइल डिसफंक्शन की जो समस्या थी वो तो इनका एक ही महीना में क्योर हो गया, लेकिन बाकी दो समस्याओं को ठीक करने में हमें थोड़ा टाइम बिल्कुल लगा, क्योंकि ये जो कंडीशंस है ये एक सर्जिकल कंडीशन मानी जाती है अकॉर्डिंग To एलोपैथी। और आप अगर इन प्रॉब्लम्स के लिए सर्जरी करवाएंगे तो भी आपको नॉर्मल होने में, अपना सेक्सुअल एक्टिविटी फिर से चालू करने में आपको कम से कम चार से पांच महीना तो लग ही जाएंगे। और सर्जरी की खर्च की तो आप बात ही ना करो। मेरा ये पेशेंट मेरे पास आने से पहले दिल्ली का एक मशहूर एंड्रोलॉजिस्ट के पास से होकर आया है, जहां इनको तीन लाख का खर्च बताया गया था। दो सर्जरी इनको करवाना था, एक Peyronie's disease के लिए नेस्बिट सर्जरी इनको करवाना था और दूसरा इनको short frenulum के लिए फ्रेनुलोप्लास्टी इनको करवाना था, और इन दोनों सर्जरी के लिए इनको तीन लाख मांगा गया था। तो उसी जगह अगर आप Homeopathic treatment से आप इस सर्जरी को कंपेयर करेंगे तो फिर आप देख पाएंगे कि यहाँ पर यानी हमारा Homeopathic treatment में इनको वन परसेंट भी खर्चा नहीं आया होगा, क्योंकि तीन लाख का वन परसेंट होता है तीन हजार और मेरे ख्याल से इनको तीन हजार भी खर्चा नहीं हुआ होगा और प्रॉब्लम पूरी तरह क्योर भी हो गया। और ना ही हम लोगों ने इस पेशेंट का लिंग में कोई काट छाट किया और ना ही कोई हम लोग सुई डाला। सिर्फ एक कॉन्स्टिट्यूशनल ड्रग और एक जनरल ड्रग की मदद से इनका प्रॉब्लम जो है पूरी तरह क्योर हो गया। और इनका कॉन्स्टिट्यूशनल ड्रग जो हम लोगों ने केस टेकिंग के बाद हमें पता चला वो था कैलकेरिया कार्ब, और एक सिम्टमेटोलॉजी के अकॉर्डिंग जो ड्रग दी गई थी इनको वो था इनको कैलकेरिया फ्लोर। और कैलकेरिया कार्ब को हम लोगों ने जीरो बाई वन से चालू किया, जो कि फिफ्टी मिलीसिमल स्केल मानी जाती है होम्योपैथी में, जो कि एलएम पोटेंसी हम लोग कहते हैं, उसको जो है हम लोग जीरो बाई वन से चालू किया और हर महीना कैलकेरिया कार्ब का हम लोग पोटेंसी को बढ़ाते गए। और कैलकेरिया फ्लोर को हम लोगों ने सिक्स सी एच से चालू किया और उसका पोटेंसी को भी हम लोग हर दो दो तीन तीन महीना में इंक्रीज करते रहे। और आज तकरीबन आठ महीना हो चुका है इनका ट्रीटमेंट हमारे पास चलते हुए। Hats off to the patient for his patience. बहुत लोग ऐसे होते हैं जिन्हें भरोसा नहीं होता है और बीच रास्ते में ही ट्रीटमेंट को जो है छोड़कर चले जाते हैं, लेकिन ये जो पेशेंट है मैं इनको हैट्स ऑफ इसलिए किया क्योंकि ये जो है आठ महीना और अपना इंतजार किया अपना प्रॉब्लम को ठीक होने के लिए। इन्होंने मुझ पर भी ट्रस्ट किया और अपना हौसला को भी बुलंद रखा और इसीलिए आज रिजल्ट आप सबके सामने है। आप देख सकते हो कल ही इनका काउंसलिंग डेट था, यानी कल इनका आठ महीना हो चुका है हमारे पास ट्रीटमेंट को लेते हुए। और उन्होंने अपना प्रॉब्लम के रिगार्डिंग क्या लिखा है मुझे व्हाट्सएप पे आप पढ़ सकते हो। तो आप लोगों में से बहुत लोग ऐसे हैं जो कि मुझे अक्सर पूछा करते हैं व्हाट्सएप पर, ईमेल पर कि क्या Peyronie's disease या short frenulum जैसी कंडीशन को ठीक किया जा सकता है Homeopathic treatment की मदद से। तो मेरे ख्याल से उन सभी लोगों को जवाब मिल चुका होगा ये वीडियो देखने के बाद। बहुत दिनों से मैं इस टॉपिक का ऊपर एक केस शेयर करना चाह रहा था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरे पास Peyronie's disease या फिर short frenulum का एक भी केस नहीं था। So thanks to Rakesh ji for giving me the permission कि मैं उनका केस आप लोगों से शेयर करूं। लेकिन मेहरबानी करके आप लोगों में से कोई भी इन मेडिसिन को आप अपना प्रॉब्लम के लिए यूज ना करें, क्योंकि ये मेडिसिन ना ही आपके लिए है और ना ही आपका प्रॉब्लम के लिए ये काम करेगी। हो सकता है आपका प्रॉब्लम और इनका प्रॉब्लम सेम ही क्यों ना हो, बट फिर भी ये जो मेडिसिन है आपके लिए ये काम नहीं करेगी, क्योंकि होम्योपैथी में रोग के नाम पर या डिजीज के नाम पर कोई भी मेडिसिन नहीं दिया जा सकता है। क्योंकि होम्योपैथी में short frenulum के लिए या Peyronie's disease के लिए कम से कम पचास से ज्यादा मेडिसिन है। अब आपके लिए कौन सा फायदेमंद होगी ये देखना पड़ेगा केस के अकॉर्डिंग। तो आपको अगर ये प्रॉब्लम्स है तो फिर आप अपना नजदीकी जो भी Best होम्योपैथ है आप उनसे जाकर मिलिए, उनसे अपना केस डिस्कस करवाइए, फिर वो जो आपको मेडिसिन देता है आप वही मेडिसिन लीजिए और उसी मेडिसिन से जो है आपका प्रॉब्लम क्योर होने वाला है, ना कि आप यहाँ वहां का वीडियो देखकर कोई मेडिसिन खुद से ले। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आएगी और मेरा ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए लाभकारी साबित होगी। और इसी तरह मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरा YouTube channel Homeo Care Tips को लाइक करें, शेयर कर, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूले दोस्तों। So thank you very much and have a good day.